हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं सूजी का बहुत ही टेस्टी भरमा मतलब मावा भरमा पीठा की रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ऐसी रेसिपी है ना ये कि मतलब रसमलाई को भी फेल कर देगा, इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये चावल के आटे से भी बनता है, बट इधर मैं सूजी से बनाई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर ना मैं क्या करती हूँ, पहले तो इधर पैन ले लेती हूँ, उसमें मैं थोड़ा सा डाल दूंगी घी, करीबन एक स्पून, छोटे वाले स्पून में घी डाल दी हूँ। और इधर मैं सूजी ले लेती हूँ एक कप में थोड़ा सा कम। इसको हमें भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है कि कलर चेंज हो जाए, बस हल्का सा हम भूनेंगे सूजी को, ज़्यादा हमें मतलब डार्क नहीं करना है, हल्का सा बस भुनना है, जैसे कलर इसका कलर चेंज नहीं हो, बस कच्चापन टेस्ट जो है वो कच्चा मतलब निकल जाए। तो ये देखिए सूजी हमारी भुन गई है। अब इसमें हम डाल देंगे दूध। तो करीबन इधर हम डेढ़ कप दूध ले लिए थे और इसको फटाफट से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा लम्प्स पड़ेंगे, बट वो आप कंटिन्यूस चलाते रहोगे ना तो वो हो जाएगा। और इधर ना देखोगे आप डो जैसा ये बहुत ही जल्दी से गाढ़ा हो जाता है, जो सूजी है बहुत ही जल्दी से पानी या दूध जो भी है सोख लेता है बहुत ही झटपट से। तो बस इसको हम ऐसे चलाते रहेंगे और ये देखना आप कितना जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा। तो ये देखिए ये गाढ़ा हो गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं, गैस को बंद कर देंगे। इसको हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए, तो हल्का सा ठंडा हो जाएगा। इसको हल्का सा फैला देते हैं हम, जिससे ठंडा हो जाए। जब तक हम बना लेते हैं स्टफिंग अंदर का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा। तो ये हम इधर मावा ले लिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे इलायची पाउडर, ये हम ए, मतलब पिसा हुआ शक्कर है वो डाल देते हैं। और इधर हम थोड़ा सा डाल देंगे काजू बादाम किशमिश और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। तो आप इधर ना ध्यान देना, अगर मावा ठंडा हो तभी शक्कर डालना, वरना पूरा मेल्ट हो जाएगा, पतला हो जाएगा जो स्टफिंग है आपकी। उसके बाद ये हमारा ना सूजी वाला डो था वो हल्का ठंडा हो गया था, तो इसमें हाथों में घी लगा के इसको आपको सॉफ्ट करना है। ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान देना है कि आपको ना इधर बिल्कुल भी डो जो है ना सूजी का वो एकदम सॉफ्ट करना है आपको। बिल्कुल सॉफ्ट करेंगे ना तभी आपकी जो पीठा है वो अच्छे बनेंगे, वरना फिर दूध में डालते ही फट जाएंगे। तो इधर डो आपको बहुत ही अच्छे से लगाना, बिल्कुल चिकना कर लेना है डो को।
तो ये देखिए, अच्छे से मैं चिकना कर ली, अब हाथों में घी लगा के अब छोटे छोटे हम इनके गोले बना लेंगे मतलब रसगुल्ले जैसा। तो ये देखिए, आपको जितने बड़े बनाना हो वैसे आप बना सकते हो। तो हम अंदर इसका स्टफिंग करेंगे मावा वाला। तो स्टफिंग को आपको ना ज़्यादा नहीं भरना है, वरना ज़्यादा आप भर दोगे तो फिर वो फटेंगे। तो ये देखिए आपको ऐसे करना है और ऊपर का जो एक्स्ट्रा है वो हम निकाल देंगे। इसमें तो नहीं निकाली थी, बट जो आगे मैं बनाई थी ना दूसरा वाला, उसमें मैं निकाल दी थी एक्स्ट्रा, जिससे वो जॉइंट हो जाए अच्छे से। इधर आपको ना ये भी ध्यान देना है कि बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं हो, बिल्कुल एकदम अच्छे से गोले हों। जैसे हम गुलाब जामुन वगैरह बनाते हैं ना तो वैसे ही आपको इधर ये ध्यान देना है, वरना दूध में डालते ही फट जाएगा और जो अंदर की स्टफिंग है, मावा है, वो पूरा निकल के बाहर आ जाएगा और पूरा ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए आपको ऐसे बनाना है, पूरे रस गुलाब जामुन जैसे बनाएँगे। अब एक आपको मैं और दिखा देती हूँ कि कैसे हम बना रहे हैं, एक दूसरा वाला भी। तो आपको इस प्रकार से ही बनाना है, मैं सारे इस प्रकार से ही बनाई थी। स्टफिंग हल्का सा हम भरेंगे अंदर और इनको ऐसे जॉइंट करके ऊपर से रोल करके ऐसे निकाल लेंगे एक्स्ट्रा जो है। तो ऐसे में ना ये ज़्यादा अच्छा रहेगा कि जो जॉइंट है वो दिखेगी ही नहीं और निकलेगा भी नहीं इसका। तो सारे हम ऐसे ही बना लेते हैं गुलाब जामुन जो अपने हैं। तो बन गए हमारे सारे गुलाब जामुन। ये देखिए, अब इधर हम बना लेते हैं रबड़ी। ये हमारा थोड़ा सा बच गया है मावा, तो फिर मैं बना लूँगी दोबारा। इधर हम रबड़ी बनाएँगे, मतलब पतली ही रबड़ी रहेगी, ज़्यादा ऐसा नहीं। तो दो कप ले लेंगे दूध और दूध को हम अच्छे से उबाल आने देंगे। तो इधर आपको दूध ना फुल क्रीम लेना है, ये चीज़ बिल्कुल ध्यान देना, या तो फिर आपके पास फुल क्रीम नहीं है तो फिर उसको आपको पकाना पड़ेगा ज़्यादा देर तक। तो ये देखिए उबाल आ गया है, तो इसमें अब हम डाल देंगे शक्कर। तो तीन से चार स्पून में इधर शक्कर डाल दी थी, मीठा आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो। और इधर थोड़ा सा मैं काजू बादाम भी डाल देती हूँ, किशमिश नहीं डालूँगी वरना दूध फट सकता है। तो ये देखिए अच्छे से उबाल आ गया है। अब इसमें हम डाल देंगे जो अपने पीठा बनाए हुए थे वो। थोड़ा सा हम इधर केसर डाल देते हैं जिससे कलर अच्छा आ जाए, येलो कलर सा हल्का सा। तो आप देखेंगे हल्का सा इसमें येलो कलर दिखने लगेगा केसर की वजह से, बहुत ही अच्छे से। बस उबाल आ गया है बहुत ही अच्छे से दूध में, हल्का सा गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें हम एक एक करके पीठा डालेंगे। तो पीठा डालने में आपको ये भी ध्यान देना है कि जब दूध में ना अच्छा खासा उबाल हो तभी आप पीठा डालना और एक एक करके आपको पीठा डालना है, क्योंकि जो दूध का वो है ना, ठंडा नहीं होना चाहिए, वरना उबल जाएगा, उबलेगा नहीं, उबलता रहना चाहिए मतलब दूध, तभी आप डालना और एक एक करके डालना, वरना फट जाएँगे पीठे। तो ये चीज़ भी आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना और आपको हल्के हाथ से एक बार मिक्स करना है, उसके बाद आपको इधर नहीं चलाना है, बस बीच बीच में आप चलाते रहना जिससे चिपके नहीं नीचे जाके। और जब आप देखोगे ना कि ये उबलने लगेगा, पक जाएगा हमारा पीठा, तो ये सारे ऊपर आ जाएँगे। तो ये आप देख रहे हो ऊपर आ गए हैं हल्के। अभी हम इन्हें और पकाएँगे, इसकी वजह दूध भी अच्छा गाढ़ा हो जाएगा। तो दूध देख रहे हो आप कितना गाढ़ा हो गया है और पीठा हमारे बहुत अच्छे से पक गए हैं, एकदम ऊपर आ गए हैं। बस गैस को इधर हम बंद कर देंगे। और इधर इलायची पाउडर भी मैं डाल दी थी, शायद बताई नहीं आपको। बस इधर निकाल लेते हैं हम। मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कितने ज़्यादा टेस्टी बने हुए हैं और कितने आसानी से ये कट भी हो रहे हैं, मतलब सॉफ्ट बने हुए हैं। तो इधर पहले तो मैं थोड़ा सा गार्निश कर देती हूँ काजू बादाम से। तो ये देखिए, और इसको हम कट करते हैं। तो ये आप देखना पीठे के ऊपर वो इलायची पाउडर जो होता है ना वो लगा हुआ है। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से कट हो गया और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा था फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा आपको, झटपट से बना सकते हो। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay friends, bye, take care, enjoy.